हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। इस वीडियो के अंदर हम vrv के इंस्टॉलेशन के बारे में बात करने वाले हैं। इंस्टॉलेशन चाहे कौन से ब्रांड का हो, कॉपर पाइपिंग और मशीन हैंगिंग सेम ही रहता है। अभी हमारे पास डाइकिन vrv का इंस्टॉलेशन है और इसके बारे में हम स्टेप बाय स्टेप बात करने वाले हैं कि किस तरह से हमने इंस्टॉलेशन किया है और इसके अंदर हमने क्या-क्या मटेरियल यूज़ किया है। मटेरियल के थिकनेस के बारे में बात करने वाले हैं, रॉड की साइज़ के बारे में बात करने वाले हैं, नट बोल्ट के बारे में भी बात करने वाले हैं। यहाँ पे टोटल चार सिस्टम है, तो अभी हम सिर्फ एक ही सिस्टम की बात करेंगे, जो कि एक सिस्टम पे है हमारे सिर्फ चार इंडोर। ये है पहला इंडोर, दूसरा, तीसरा, चौथा। एक्चुअली पाइपिंग उस तरफ से आ रहा है तो वो हुआ पहला इंडोर, ये हुआ दूसरा इंडोर, ये हुआ तीसरा इंडोर और ये हुआ चौथा इंडोर। अगर हम इंडोर के सामने देखेंगे तो ये दूसरा पार्ट है, यहाँ से पीछे इंडोर है। इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा तो आपको पता चलेगा कि ये क्या चीज़ है। तो जाते हैं मेन राइजर की तरफ। यहाँ से आया है राइजर। जो पाइप आउटडोर से आता है उसे हम मेन राइजर कहते हैं। फिर यहाँ पे दो सिस्टम के राइजर है, ये सक्शन लिक्विड और सक्शन लिक्विड। वो सिस्टम चला गया उस तरफ और ये सिस्टम आ गया इस तरफ। ये पाइपिंग आ गया के यहाँ पे रेफनेट लगाए है। पहले रेफनेट से लास्ट रेफनेट तक 40 मीटर डिस्टेंस होना चाहिए। अगर उससे ज़्यादा होगा तो हमें सिस्टम नहीं लगाना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हो ये है लास्ट रेफनेट इसका और वो है पहला। इसमें मैक्सिमम 40 मीटर तक हमें डिस्टेंस चाहिए। अगर उसके अंदर रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं, अगर उससे ज़्यादा है सिस्टम काम नहीं करेगा। ये सिर्फ डाइकिन की बात कर रहा हूँ, अदर ब्रांड का मुझे पता नहीं है। कॉपर पाइपिंग के लिए हमने 10 एम एम का रॉड यूज़ किया है, उसके लिए 10 एम एम के एंकर लगाए है ऊपर, और ड्रिल करने के लिए 12 एम एम का ड्रिल बिट यूज़ किया है। ड्रिल बिट हमने कंक्रीट ड्रिल बिट यूज़ किया है, क्योंकि अगर 10 एम एम का होल है तो 12 एम एम का ड्रिल करना पड़ता है, नहीं तो एंकर उसके अंदर बैठता नहीं है। कोई उसे फिशर भी कहता है, कोई एंकर कहता है, कोई बुलेट फास्टनर कहता है, तो उसके अलग-अलग नाम है। हम तो इसे एंकर कहते हैं। आपके यहाँ पे आप इसे क्या बोलते हो कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। ये जो रॉड है वो थ्रेडिंग रॉड है। यहाँ पे हम 8 एम एम का थ्रेडिंग रॉड भी यूज़ कर सकते हैं और 8 एम एम के फिशर भी, लेकिन उसके लिए हमें ड्रिल बिट 10 एम एम का चाहिए। लेकिन अगर हम 10 एम एम का यूज़ करते हैं तो वो ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है, इस वजह से हमने 10 एम एम का रॉड यूज़ किया है। मशीन, मशीन हैंग करने के लिए चारों तरफ हमने थ्रेडिंग रॉड लगाए हैं और चारों पे रॉड 10 एम एम के हैं। सेम इसको भी 10 एम एम के फिशर है और 12 एम एम का ड्रिल बिट यूज़ किया है। उसके बाद हमने यहाँ पे रबर की बुश डाल दी है ताकि वाइब्रेशन ऑब्जर्व हो जाए, थोड़ा भी वाइब्रेशन थ्रेडिंग रॉड के ऊपर ना आए, इस वजह से हमने यहाँ पे रबर बुश डाल दी है। अगर हम चारों रॉड देखेंगे तो चार के ऊपर रबर बुश है।
सबसे पहले हमने मशीन का मेजरमेंट लिया था और ऊपर की तरफ मार्किंग किया था। मार्किंग करने के बाद उसके अंदर फिशर मार दिए। फिशर मारने के बाद रॉड का साइज़ कट किया। जितना हमें मशीन नीचे चाहिए उस हिसाब से हमने रॉड काट दिए थे। और रॉड लगाने के बाद ऊपर वाशर और नट लगाए हैं और उसके ऊपर मशीन हैंग किया है। मशीन हैंग करने के बाद नीचे की तरफ से और ऊपर की तरफ से नट और वाशर दोनों भी लगा दिए हैं, ताकि अगर किसी ने मशीन उठाया तो भी ऊपर नहीं जाएगा और खींचा तो भी नीचे नहीं आएगा। इस वजह से हमने चारों रॉड को नीचे और ऊपर की तरफ से नट और वॉशर लगा दिए हैं। ये जो पावर सप्लाई का पॉइंट है यहाँ तक इलेक्ट्रिशियन ने दिया है और सॉकेट के बाद हमने कनेक्ट किया है। ये जो वायर है और थ्री पिन टॉप है ये हमने लगाया है। उसके बाद ड्रेन का काम भी हमने किया है यू ट्रैप तक। यू ट्रैप के आगे उन लोगों ने कनेक्ट किया है। ये आप लोगों को उनके कॉन्ट्रैक्ट में देखना पड़ेगा कि किस तरह से आपने कॉन्ट्रैक्ट लिया है। अगर आपने ड्रेन के साथ लिया है तो आपको पूरा ड्रेन का काम करना पड़ेगा। यहाँ पे हमारा सिर्फ यू ट्रैप तक था तो हमने ये कर दिया है। अगर हमारे कॉन्ट्रैक्ट में पूरा ड्रेन का काम होता तो हमें पूरा करके देना पड़ता था। ड्रेन पाइप जो है उसे भी हमने इंसुलेट किया है ताकि उसके ऊपर ह्यूमिडिटी ना आए। अगर उसके ऊपर ह्यूमिडिटी आएगी तो पानी डिकोर के ऊपर गिरेगा और डिकोर ख़राब हो सकता है। ड्रेन के अंदर हमने यू ट्रैप इसलिए लगाए हैं क्योंकि अगर हम यू ट्रैप नहीं लगाएंगे तो उसके अंदर से बास आएगा, क्योंकि ये जो पानी है हमने कहीं ड्रेनेज के पाइप में कनेक्ट किया है और उसका स्मेल पूरा रूम के अंदर चला आएगा। अगर हम यू ट्रैप लगाएंगे तो उसके अंदर पानी रुकेगा और इधर का स्मेल उधर और उधर का स्मेल इधर नहीं आएगा। इस वजह से हर मशीन के अंदर यू ट्रैप लगाना बहुत ज़रूरी है। अगर हम नहीं लगाएंगे तो फ्यूचर में स्मेल का प्रॉब्लम आ सकता है और उस टाइम हमें यू ट्रैप लगाना ही पड़ता है। ये यू ट्रैप हमने खुद बनाया है। दूसरा एक रेडीमेड मिलता है, उसे भी हम लगा सकते हैं, वो बहुत ईजी है। ये यू ट्रैप बनाने के लिए हमें चार एल्बो यूज़ करने पड़ते हैं, लेकिन जो रेडीमेड है उसके अंदर कोई भी एल्बो यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट हम उसे लगा सकते हैं। अगर हम copper pipe सपोर्ट की बात करेंगे तो एक मीटर बीस सेंटी पे हमारा सपोर्ट है। आप देख सकते हो यहाँ पे एक सपोर्ट है, उसके बाद यहाँ पे एक सपोर्ट है, उसके बाद वहाँ पे सपोर्ट है। तो एक मीटर बीस सेंटी पे हमने सपोर्ट लगाया है। आप क्लाइंट के हिसाब से देख सकते हो, हमने यहाँ पे तो सिंगल सिंगल सपोर्ट किया है, लेकिन हम इस तरह भी सपोर्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरह सपोर्ट बना के हम उसके ऊपर copper pipe को रख सकते हैं और इसके ऊपर copper pipe रख के हम केबल टाई से उसे टाइट कर सकते हैं या फिर उसे ड्रिल करके सेम क्लैंप उसे लगा सकते हैं। तो आप क्लाइंट के हिसाब से लगा सकते हो, क्योंकि इस तरह से अगर आपने सपोर्ट लगाया तो इसके ऊपर से आपका कम्युनिकेशन का वायर भी चला जाएगा और थर्मोस्टेट का वायर भी चला जाएगा। उसके लिए अलग से सपोर्टिंग करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो हमने सपोर्ट मारे हैं इसके ऊपर से सिर्फ copper pipe गया है और जो भी हमारा कम्युनिकेशन का वायर है उसके लिए हमने अलग से सपोर्ट मारे हैं जो सीधा सीलिंग को टच है। यहाँ पे सपोर्ट है, उसके बाद यहाँ पे है, यहाँ पे है, तो कुछ इस तरह से हमने सपोर्ट लगाए हैं। लेकिन ये दिखने में बहुत अच्छा दिखता है, ये सपोर्ट दिखने में थोड़े ख़राब दिखते हैं।
Vrv के अंदर जो पाइपिंग यूज़ होता है वो के टाइप होता है। इसके अंदर दो टाइप आते हैं, एक है के टाइप, एक है एल टाइप। के टाइप की थिकनेस बहुत ज़्यादा होती है और एल टाइप की थिकनेस कम होती है। तो हम रेफर करते हैं के टाइप पाइप यूज़ करने का। और इंसुलेशन की जो थिकनेस है वो हाफ थिकनेस है, क्योंकि यहाँ पे ह्यूमिडिटी बहुत है और उस वजह से हम हाफ का इंसुलेशन यूज़ करते हैं। अगर हम थ्री एट थिकनेस का इंसुलेशन यूज़ करेंगे तो इंसुलेशन के ऊपर भी ह्यूमिडिटी आ सकती है। ये आप यहाँ पे देख सकते हो, हर जगह पे हमने प्रेशर दिया है, क्योंकि यहाँ पे कहीं विंडो नहीं है और एक स्मेल आ सकती है फ्यूचर। तो वो स्मेल का अवॉइड करने के लिए हमने प्रेशर लगाया है और ये प्रेशर ए के थ्रू आ रहा है, मतलब इसमें जो भी हवा आएगी वो ठंडी हवा आएगी। अगर हमने सीधा प्रेशर लगा दिया तो गर्म हवा आ जाएगी और मशीन पे लोड ज़्यादा बढ़ जाएगा। इस वजह से हमने प्रेशर लगाया है। आप देख सकते हो हर मशीन के नज़दीक हमने प्रेशर ला के छोड़ा है। और प्रेशर के लिए हमने यहाँ पे डैम्पर लगाए हैं ताकि हम इसका फ्लो कंट्रोल कर सके और एयर बैलेंसिंग कर सके। यहाँ पे अभी कहीं भी रूम बने नहीं है, इस वजह से हमने रिमोट कंट्रोलर इसके ऊपर रखे हैं। ये ऑफिस जब रेंट पे चला जाएगा और उन लोग दीवार बनाएंगे, वो टाइम उन्हें जहाँ पे थर्मोस्टेट चाहिए वहाँ पे उन लोग लगा देंगे। लेकिन अगर थर्मोस्टेट पॉइंट रेडी है तो हमें वहाँ तक वायर ला के थर्मोस्टेट लगाना पड़ता है। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे थर्मोस्टेट होता तो हम यहाँ पे वायर ला के यहाँ पे थर्मोस्टेट लगा देते थे। अब ये भी डिपेंड करता है किसके कॉन्ट्रैक्ट में है। अगर हमारे कॉन्ट्रैक्ट में है तो ये पूरा काम हमें करना पड़ता है। अगर इलेक्ट्रिशियन के कॉन्ट्रैक्ट में है तो ये पाइप पूरा इलेक्ट्रिशियन लगाएगा, हम सिर्फ उसके अंदर वायर खींचेंगे। तो गाइस यही था बेसिक vrv के इंस्टॉलेशन के बारे में। अगर आपके फिर भी कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हो। और अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल है जहाँ पे हम डेली लाइव आते हैं और साइट पे जो भी काम चलता है उसे हम लाइव पे दिखाते थे। तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे क्लिक करके आप हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो।